हेलो फ्रेंड्स, मैं vaishali और स्वागत है आपको cook with vaishali में। और आज हम बनाएंगे लेयर्ड ऑनियन समोसे। जी अलग है, पोटैटो के समोसे खा खा कर अगर बोर हो गए होंगे तो इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिए। बनाने में आसान, खाने में बेहद ही स्वादिष्ट ये समोसे। तो अगर आपको पसंद आती है ये recipe तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे आने वाली नई recipe सबसे पहले आपको देखने को मिले। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe.
फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं ये yummy खस्ता समोसे। ये इसके अंदर जो स्टफिंग है वो टोटली डिफरेंट है। चलिए वो भी दिखा देती हूँ मैं आपको। एक समोसा तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए अंदर लेयर कितनी बढ़िया बनी है और बेहद खस्ता ये समोसे बनते कैसे हैं, चलिए देखते हैं। सबसे पहले बाउल में हम लेंगे एक बड़ी कटोरी मैदा। अब हम उस उसमें डालेंगे नमक, स्वाद के अनुसार नमक डालें। उसके बाद हम डालेंगे दो चम्मच ऑयल। मोयन का काम करता है ये ऑयल, इसीलिए वो खस्ता बनते। अब डालेंगे थोड़ा सा बेकिंग सोडा, बिल्कुल थोड़ा सा डालना है, आधा छोटी चम्मच डाला है मैंने बेकिंग सोडा। अब डालेंगे बेकिंग पाउडर एक चम्मच, उसी चम्मच से लिया है, छोटा चम्मच प्लेन। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारी चीज़ें इक्वली मैदे में मिक्स हो जाए। रगड़ रगड़ के ऑयल को सब मैदे में लगाना है। देखिए कैसे ग्रैनुल्स बन रहे हैं। अब डालेंगे थोड़ा सा पानी। अब डालेंगे उसमें थोड़ा थोड़ा पानी और आटे को अच्छे से समेट लेंगे। समेट लेना है अच्छे से, ज़्यादा रगड़ रगड़ के नहीं करना है आटे को, क्योंकि बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा फुलाने का काम करता है मैदे को। अब थोड़ा सा ऑयल लगा के आटे को समेट के रखना है बाउल में। अब इसको हम ढककर रखेंगे आधे घंटे के लिए ताकि बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा अपना असर दिखा सकें। तो चलिए अब बनाते हैं स्टफिंग। पैन में हमने लिया एक चम्मच ऑयल। अब हम उसमें डालेंगे थोड़ा सा cumin seeds and mustard seeds. अब डालेंगे करी लीव्स, दो छोटे काटे हुए प्याज। अच्छे से सौटे करना है प्याज को, गोल्डन हल्के ब्राउन करना है। अब डालेंगे डाइस में कटा हुआ गाजर, बारीक कटा हुआ गाजर है ये। आपके पास जो सब्जियां अवेलेबल है वो आप यूज़ कर सकती है। मैंने थोड़ा सा मटर भी डाल दिया इसमें। आप शिमला मिर्च भी ऐड कर सकते हैं इसमें, थोड़ा सा कैबेज भी ऐड कर सकते हैं आपकी इच्छा अनुसार। थोड़ा सा नमक डालें, सीजनिंग करें नमक से।
अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढककर पकाएंगे तीन मिनट के लिए। अब तीन मिनट हो चुके हैं, चलिए चेक करते हैं। अब डालेंगे सारे गरम मसाले। इसमें है धनिया पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी हल्दी पाउडर और थोड़ा सा मैंने डाला है किचन किंग मसाला। सब मसाले अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब्जी में। अब थोड़ा सा जैगरी डाल रही हूँ मैं, थोड़ी सी मिठास भी अच्छी लगती है। थोड़ा सा कोरिएंडर लीव्स से सजाएंगे। अब थोड़ा सा हम उसमें डालेंगे पानी। पानी से क्या होगा, सारे मसाले अच्छे से पक जाएंगे और सब्जी में उसका स्वाद उतरेगा। अब फिर से इसको हम अच्छे से मिला के ढक के रख देंगे पाँच मिनट के लिए। अब चलिए आटा चेक करते हैं। आटा अच्छे से फूल चुका है, आप उंगली डाल के देख सकते हैं उसमें। अब अच्छे से समेट लेना है आटे को। मैं जिस तरीके से बता रही हूँ बस उसी स्टेप्स को फॉलो करना ज़रूरी है ताकि अच्छे से लेयर पड़े और लेयर भी crispy हो जाए। तो बस उसी तरीके से करना है। पाल्म का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है, सिर्फ उंगलियों से ही आटे को समेटना है। थोड़ा थोड़ा मैदा छिड़क के समेटना है क्योंकि अब ये पतला हो चुका है तो थोड़ा सा मैदा डालना ज़रूरी है ताकि हम अच्छे से उसकी रोटियां बेल सकें। अब देखिए कैसे समेट रही हूँ मैं, बिल्कुल हवा नहीं निकालनी है, पाल्म का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है। स्टेप बाय स्टेप फॉलो करनी पड़ती है इस समोसों के लिए। चलिए अब प्लेटर पे लेते हैं आटे को। मैंने आटे को प्लेटर पे ले लिया है। अब जिस तरीके से मैं आटे को समेटूंगी उस स्टेप को आप ज़रूर ध्यान से देखना। दोनों हाथों का इस्तेमाल करके हमें आटे को बिल्कुल सॉफ्ट बनाना है और लेयर पड़े इसीलिए उसको फोल्ड करना है। फोल्ड एंड रोलिंग प्रोसेस यहाँ पे करनी है हमें। दोनों हाथों से कर रही हूँ मैं, आप देख रहे हैं। अब ये ऑलमोस्ट हमारा आटा एकदम अच्छे से गूंथ चुका है और सॉफ्ट भी हो चुका है। प्लेटर पे वो धीरे धीरे चिपकने लगा है। आप देखिए रोल बनाएंगे उसका और इक्वली पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। हमें छः इक्वल पार्ट्स चाहिए इसके। मैं चाकू से कट करूंगी, बीच से पहले कट करना है ताकि इक्वल पार्ट्स बने, और अगर नहीं भी बनते हैं तो आप बाद में कर सकते हैं उसको। अब छह गोले मैंने बना के रखे हैं, उसको निकालूंगी मैं बाउल में, लेकिन पहले थोड़ा सा मैदा छिड़केंगे ताकि वो चिपके नहीं बाउल में। एक गोली लेके अब हम उसकी रोटी बनाएंगे, थोड़ा सा मैदा छिड़क के उसको, लेकिन पहले अच्छे से गोल कर लेना है ताकि रोटी भी हमारी गोल बने। दोनों साइड से मैदा लपेट के उसको बेलना स्टार्ट करना है।
पतली रोटी बनानी है हमें इसकी एकदम, और हल्के हाथ से भी बनाएंगे तो वो फैल जाती है, क्योंकि आटा बना ही इतना सॉफ्ट है कि वो इजीली फैल जाती है। ज़्यादा जोर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। रोटी को मैंने पहले प्लेट में मैदा छिड़क के प्लेट के ऊपर डाला है ताकि हमें आसानी लगे। अब उसके ऊपर ढेर सारा ऑयल डालना है। ऑयल हाथ से अच्छे से सारे कॉर्नर्स तक लगाना है रोटी को। अब देख रहे हैं एक भी कॉर्नर छूटना नहीं चाहिए, नहीं तो एक के ऊपर एक रोटियां जब डालेंगे तो चिटक सकती है। अब उसके ऊपर मैदा स्प्रिंकल करेंगे। मैदा और ऑयल रोटियों को एक दूसरे को चिपकने से रोकता है। अब दूसरी भी रोटी बना लेते हैं। हमें छह रोटियां इसी तरीके से बेलनी है और इसी तरीके से उसी प्लेट पर लगानी है एक के ऊपर एक। हर रोटी को हम जब प्लेट में रखेंगे एक के ऊपर एक, उसके ऊपर हमें ऑयल लगाना भी ज़रूरी है और मैदे को छिड़कना भी ज़रूरी है। और बस इसी तरीके से हम छह रोटियों को बनाकर प्लेट में ऐसे ही लगाते जाएंगे जैसे प्रोसीजर आप अभी देख रहे हैं। रोटी बनाओ, ऑयल अप्लाई करो, उसके ऊपर थोड़ा सा मैदा छिड़को और छह रोटियां हमारी बनके रेडी हो चुकी हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पे दिख रही है एक के ऊपर एक रोटियां। अब इसको प्लेटर पर निकालेंगे, लेकिन पहले थोड़ा मैदा भी छिड़क लेंगे। अब हाथों से अच्छे से प्लेटर पर उसको फैलाना है और उसको काट लेना है। सबसे पहले तो हम बीच से काटेंगे ताकि हमें चौकोर टुकड़े मिल सके इसके। आप देख रहे हैं प्रोसीजर, इसी प्रोसीजर को फॉलो करेंगे तो समोसे एकदम खस्ता लेयर्ड वाले बनेंगे, crispy बनेंगे। अब बीच से काटेंगे और चौकोर आकार उसके निकाल लेंगे हम। बस यही प्रोसीजर को फॉलो करेंगे तो आपको भी तारीफ मिलेगी जो भी आपके हाथों के समोसे खाएंगे। देखिए अब इसको निकाल लेंगे, बाजू में एक प्लेट में रख देंगे। स्टेप बाय स्टेप बनाना बहुत ज़रूरी रहता है, तभी हमारी recipe अच्छी बनती है। अब एक चौकोर को हमने लेके हल्के हाथों से दो बेलन, दो दो बेलन लगाने हैं। बस चौकोर थोड़ा सा बड़ा बनाना है ताकि लेयर्स अच्छे से खुल सके। अब हम डालेंगे उसमें स्टफिंग जो अभी हमने बनाया है प्याज, गाजर और मटर से। और जब ये हम बना रहे होते हैं समोसे तो हमें तेल भी गरम करने रख देना होता है। बिल्कुल लो फ्लेम पे कढ़ाई में तेल गरम करने रखना होता है और ये समोसे फटाफट बना के, क्योंकि ये इंस्टेंट है, इसको बनाकर फ्रिज में रखने की कोई ज़रूरत नहीं। आप बस स्टफिंग भरिए और समोसे तल सकते हैं, तभी लेयर्स अच्छे से पड़ते हैं। फ्रिज में रखने का कोई झंझट नहीं है इन समोसों में।
किटी पार्टी हो या कोई भी छोटी मोटी पार्टी हो तो ये समोसे बनाकर आप सबका दिल खुश कर सकते हैं। देखिए समोसा कितना बढ़िया दिख रहा है, लेकिन कॉर्नर्स को हमें बिल्कुल दबाना नहीं है। जहाँ स्टफिंग है उसी के कॉर्नर को थोड़ा थोड़ा हल्के हाथ से दबाना है ताकि स्टफिंग
बाहर ना आए। देखिए हमारे समोसे बन के रेडी हो चुके हैं। ऑयल भी हमारा अब गुनगुना गर्म हो चुका है, क्योंकि ज़्यादा गर्म ऑयल लेना ही नहीं है हमें। अब हम इसमें समोसे डाल देंगे। समोसों को हल्के ऑयल में ही तलना है, बिल्कुल लो फ्लेम पे तलना है। पेशेंस का काम होता है ये। और टैप करते रहेंगे उसके ऊपर थोड़े थोड़े हल्के हाथ से झारी से, ताकि लेयर खुल जाए। देखिए खुल रही है लेयर, आप देख सकते हैं कढ़ाई में बिल्कुल लेयर हल्की हल्की खुल रही है। ये पूरा फ्राई होने तक तो लेयर अच्छे से खुल जाती है इसकी। हल्के हाथ से भी पलटना है ताकि स्टफिंग बाहर ना आए। तो अब बस हमें इसी तरीके से सारे समोसों को तल लेना है। देखिए कितना अच्छा लेयर आया है समोसों में। ये देखिए, आपको मैं दिखा देती हूँ उसके लेयर्स। आप देख रहे हैं कितने अच्छे से खुल गई ये लेयर्स और समोसे हमारे रेडी हैं। आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिए। अगली बार फिर से मिलूंगी मैं आपसे एक नई recipe के साथ। Till then bye.